हाँ ये वाला देखते हैं सर, इसमें क्या यूनिकनेस है। ये भी एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ 2013 में, और 10 ईयर में आपको सवाल मिल जाएगा वैसे। हालाँकि ये देखो मैं 10 ईयर में पहले ऑलरेडी करा भी चुका हूं, लेकिन मुझे लगता है कि ये बच्चों को लाइव क्लास में कराना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है। ये 10 ईयर में भी मैंने सवाल डाला हुआ है, तो इंपॉर्टेंट है और समझ में आना जरूरी है, तो इस हिसाब से मैंने ये सवाल मैं क्लास में ही करवा रहा हूं, ठीक है ना। चलिए, क्या खास बात है इसमें सर? करंट एसेट, ठीक है। चलिए सवाल पढ़ लें एक बार। कहता है hitech limited plans to sell 30,000 unit in next year. Year एक साल में, तो यूनिट कितने सोल्ड करना चाहता है ये सर? 30,000। मटेरियल कहता है सर 100 रुपए का होगा, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस 30 का होगा, सेलिंग एडमिन एक्सपेंस 20 रुपए का होगा, सेलिंग प्राइस 200 का होगा, यानी इसमें इसने प्रॉफिट भी ऐड कर दिया है। The duration of the various stages of the operating cycle is expected to the following. Operating cycle हम इसके बाद वाला चैप्टर करेंगे। तो ऑपरेटिंग साइकिल का मतलब होता है कितने टाइम तक हमारा स्टॉक इधर उधर होता रहेगा बिजनेस के अंदर ही। कहता है रॉ मटेरियल 2 महीने के लिए रखना होगा, वर्क इन प्रोग्रेस 1 महीने के लिए, फिनिश गुड्स आपका आधे महीने के लिए, डेटर आपको 1 महीने के लिए। Assume the monthly sales level 2500 unit. तो भैया अगर इसको 12 से आप डिवाइड करेंगे तो 2500 ही आएगा, तो अजम्पशन क्या लिया हमने, ठीक है ना। तो ये इसी बात को रिपीट करा और आपका काम आसान कर दिया कि 12 से डिवाइड मत करो, लेकिन बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि एक यूनिट ये दे रखा है, एक यूनिट ये दे रखा है, दो दो यूनिट कैसे आ गया, तो उसको ही सॉल्व करके इसने दिया है, ठीक है ना। एस्टिमेट ग्रॉस working capital, क्या आपको ग्रॉस working capital आता है, क्या होता है? टोटल एसेट्स को ही क्या बोलते हैं हम, gross working capital. If desire cash balance 5% gross working capital requirement and work in progress 25% complete in respect of manufacturing expense. कहता है भैया जितने भी खर्चे वर्चे हुए हैं ना मैन्युफैक्चरिंग, सिर्फ इसने क्या इंडिकेट किया है कि process 25% complete in respect of manufacturing expense. और ये कौन सा खर्चा है सर?
सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन, इस पे भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। पूरा क्वेश्चन मैंने पढ़ दिया, मैं करता जाता हूं और आपको समझ में आता जाएगा। सबसे पहले हम क्या लेंगे सर? सबसे पहले लेंगे मटीरियल। सबसे पहले क्या लेंगे? मटीरियल। सर मटीरियल कितने होंगे? 2500। कितने महीने के लिए मटीरियल बोल रहा है? 2 महीने। और मटीरियल का रेट कितना है? 100 रुपए। इसके बाद work in progress. Work in progress का मतलब समझाओगे क्या होता है? कि सामान अभी बना नहीं है, जैसे मैंने एग्जांपल सब्जी का लिया था, सामान अभी बना नहीं है, सामान बन के के बाद। और ये वाले जो खर्चे हैं ना, सेलिंग एडमिन फाइनेंशियल एक्सपेंस, ये कब खर्चा होता है बताओ? ये खर्चा होता है जब सामान बिक रहा होता है। तो वर्क इन प्रोग्रेस का क्या ये पार्ट होगा या नहीं होगा, आप दिमाग लगा के बताओ। ये खर्चा तब होता है जब सामान बिकने जाता है। और वर्क इन प्रोग्रेस में तीन ही चीज आता है, एक तो लेबर आता है जो कि उस टाइम लग रहा है, एक ओवरहेड आता है जो उस टाइम लग रहा है, और एक मटेरियल जो उस टाइम लग रहा है। नॉर्मली हम मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस या लेबर, डायरेक्ट लेबर जो भी होता है, एजम्पशन लेते हैं कि 50% पे कार्य कर रहा होगा। लेकिन अगर सवाल कह देता है आपको कि सर 25% पे ये काम कर रहा है, तो आपको 25% ही लेना होगा, वो 50% भूल जाइए जो मैंने बताया था आपको। तो इसका मतलब सर डब्ल्यू आई पी में क्या आएगा सर? मटीरियल आएगा। मटीरियल, मटीरियल कितना आएगा सर? 2500 महीने का। और डब्ल्यू आई पी कहता है कितने महीने रहेगा आपका? एक महीने, तो इंटू में 1 इंटू में 100। मटीरियल के बाद manufacturing expense, manufacturing expense, manufacturing expense sir कितने होंगे सर? 2500 इंटू में 1, और मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस कितना है? ओनली 30 इंटू में, और इसका भी कितने परसेंट? 25%, क्योंकि क्या कह रहा है? प्रोसेस 25% कंप्लीटेड, तो हमारा स्टॉक 25% ही बचेगा ना। चलिए इसके बाद क्या लेंगे डब्ल्यू आई पी के बाद? Finish goods. Sir finish goods कितने होंगे? 2500, और टाइमलाइन कितना है फिनिश गुड्स का? आधा महीना, 0.5 कर दें इसको। इनटू में फिनिश गुड्स के लिए रेट क्या होगा? फिनिश गुड्स के लिए रेट होगा 100 रुपए प्लस 30 रुपए। सेलिंग एक्सपेंस का फिनिश गुड्स से कोई रोल नहीं है, वो सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस है, यानी ओनली 130 रुपीज। ठीक है, कितने आ गए? 130 रुपीज। अब क्या आएगा? डेटर।
सर डेटर में आपका एडमिन एंड सेलिंग एक्सपेंस का काम आ जाएगा, क्योंकि डेटर तो बिकेगा माल तो खर्चा तो होना ही होना है। अब जो डेटर के लिए हम कॉस्ट लेंगे वो लेंगे दैट इज 130 प्लस में 20, यानी 150 लेना है डेटर के लिए। तो डेटर कितने महीने के लिए है? बोलता है एक महीने के लिए, तो दैट इज 2500 इंटू में एक महीना इंटू में 150। ये समझ लीजिए आप, समझ में आ रहा है? इसको डेटर में इंक्लूड करा, तो एग्जामिनर ने बड़े चालाकी से इसके अंदर डेटर के अंदर डाल दिया। अब जो बच्चे समझ रहे हैं बिल्कुल अच्छी बात है, बिल्कुल क्लियर कट आपको समझना पड़ेगा। ये ऐसा सोचोगे ना सारे खर्चे यहां लिख देते हैं, 50% कर देते हैं, तो वो फिर काम नहीं बनेगा, ठीक है। चलिए आगे कहता है कैश कितना होगा सर? कहता है कैश होगा आपका working capital का 5%। ओके, इसका मतलब, इसका मतलब सर पहले टोटल कर लें, अब बातों को समझिएगा। 2500 इंटू दो इंटू में 100, 5 लाख, इसका मतलब 2500 इंटू में 100, 2.5 लाख, 2500 इंटू में 30 का 25%, अठारह सात सौ पचास, पच्चीस सौ इंटू पॉइंट फाइव इंटू एक सौ तीस, one sixty two five hundred, पच्चीस सौ इंटू एक इंटू में वन फिफ्टी, थ्री सेवेंटी फाइव। और यहां पे कैश हमारा होगा एक्स। अगर कैश पता चल जाए, मान लो कैश हमें पता है एक्स कैश है, तो मेरा यहां पे निकल के आएगा ग्रॉस। सवाल ने बोला था अज्यूम मंथली सेल्स 250 है और एस्टिमेट द वर्किंग, कहता है बताइए gross working capital requirement desire cash balance ये हो, तो आपको सिर्फ और सिर्फ ग्रॉस working capital बताना है, ना कि आपको working capital बताना है। और यहां पे आप देखोगे आपको वैसे भी करंट लाइबिलिटी की कोई जानकारी नहीं दे रखी, करंट लाइबिलिटी का कोई जानकारी नहीं दे रखा। सर एफजी में 130 कैसे आया? कितने? 30 लिया है? नहीं 130 होगा, दिखाओ एक बार, सही तो है, वो दोनों दिखा रहा है, रॉ मटेरियल अलग दिखा रहा है 30, वो दिखा रहा है 130 आ गया ना। चलो दिखा, टोटल चेक कर लो आप। आप देखो एफजी में बच्चे पूछ रहे हैं कैसे आया तो समझ लेते हैं। सर एफजी Finish goods. Finish goods का मतलब होता है प्योरली स्टॉक, और स्टॉक का मतलब होता है जो फैक्ट्री में खर्चे हुए हैं उनको मिला के स्टॉक बनता है, ठीक है। एक तो इस फिनिश गुड्स में क्या लगा होगा, मटेरियल लगा होगा, दैट इज सौ रुपए का लगा, और एक लगा होगा मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस। मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस कितने का लगा, तीस। तो इस तरीके से एफजी हो गया एक सौ तीस का। डेटर का मतलब होता है जितने का माल बना वो और plus selling and distribution expense. तो अगर मैं डेटर की बात करूं तो डेटर में क्या लगा होगा, एक तो मटेरियल लगा होगा दैट इज सौ रुपए का, एक मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस लगा होगा दैट इज थर्टी का, एक सेलिंग एक्सपेंस भी लग गया होगा दैट इज ट्वेंटी का, तो ये आ गया एक सौ पचास का। इस तरीके से मैंने ये दोनों पार्ट कंप्लीट किया है। क्या क्लियर है आपको? ये क्लियर है यहां तक सभी बच्चों को क्लियर है? अब मुद्दे की बात है सर ग्रॉस working capital. इसका मतलब सर अगर मैं इसका टोटल करूं, मैं ना इसको चाहूं तो एक और बार सॉल्व करके समझा सकता हूं, लेकिन मैं लेंदी नहीं लेना जा सकता, थोड़ा आप ध्यान से देखिएगा। पांच लाख, ढाई लाख, अठारह सात सौ पचास, एक बासठ पांच सौ, थ्री सेवेंटी फाइव, इन सभी का टोटल जो बन रहा है ना वो बन रहा है एक तीस बासठ पचास, ये टोटल बन रहा है। ध्यान से देखिए, एक तीस बासठ पचास। क्या एक तीस बासठ पचास जो इन सभी का टोटल बना है, क्या ये working capital है? जवाब sir no, working capital, gross working capital नहीं है। इसमें कुछ मिसिंग है, फटाफट जवाब दो मुझे कमेंट में, इसमें ऐसा क्या अमाउंट मिसिंग रह गया है जिसकी वजह से मैं इसको ग्रॉस working capital नहीं बोल रहा। तो बड़ी सिंपल सी बात है, इसमें एक पॉइंट मिसिंग है, दैट इज क्या हमारा कैश का, कैश का मिसिंग है, और कैश का अमाउंट नहीं, पांच परसेंट मिसिंग है। कैश का कितना मिसिंग है हमारा, फाइव परसेंट मिसिंग है ना कैश का। इसका मतलब सर अगर इसमें मैं पांच प्रतिशत और जोड़ दूं तो कैश आ जाएगा, पांच परसेंट और जोड़ दूं तो क्या आ जाएगा कैश। इसका मतलब सर ये जो होगा वो 95 परसेंट के बराबर है, क्योंकि ग्रॉस working capital ऑलवेज 100 परसेंट के बराबर होगा, ग्रॉस working capital 100 परसेंट के बराबर होगा, और पांच परसेंट एड ऑन करेंगे तभी तो आएगा ग्रॉस working capital, यानी पांच परसेंट कम है तो ये कितने परसेंट के बराबर है हमारा, 95 परसेंट के बराबर। मैं इसको दोनों तरीके से करूंगा, एक डायरेक्ट भी करके दिखा दूंगा, एक इक्वेशन बना के भी कर दूंगा। तो सर ये कितना आएगा सर, one thirty six two five zero into में पांच डिवाइडेड बाय नाइंटी फाइव। कुछ बच्चों को ये बात हजम नहीं हो सकती, उन बच्चों के लिए मैं इक्वेशन बना के करा दूंगा, ठीक है ना। जिन बच्चों को ये बात हजम नहीं होगी उन बच्चों को इक्वेशन भी बना के करा देंगे। बासठ पचास sixty eight seven five zero और प्लस ये आ गया मेरा तेरह लाख पिचहत्तर हजार। कुछ बच्चे कहते हैं सर ये कैसे 95 आ गया, ये कैसे आ गया, उनके लिए मैं बात कर रहा हूं क्योंकि आपको पता है कि ये टोटल हमारा आया था और प्लस मैंने वो माना था एक्स हो गया था, ठीक है ना। चलिए इसको समझते हैं। तो gross working capital is equal to assets जो भी दे रखा था, करंट एसेट्स, करंट एसेट्स जो टोटल आया था प्लस में कैश भी जोड़ना पड़ेगा। मैं कैश को सेपरेट कर रहा हूं क्योंकि नहीं पता था। सपोज करो कि मान लिया जाए <clears throat> कि ये हमें दे रखा था, कितने दे रखा था सर हमें ये, ये एक तीस बासठ पचास, एक तीस बासठ पचास ये दे रखा था, अभी कैश जुड़ा नहीं है। सपोज लेट सपोज कि ये हमारा एक्स है, ये कितना है, एक्स है, और जो कैश कहता है ना वो कहता है ग्रॉस working capital का पांच परसेंट है। तो अगर एक्स है तो इसमें पांच परसेंट क्या होगा, एक्स का पांच बटे में सौ, यही होगा। सॉल्व कर लेते हैं एक्स की value, x is equal to one three zero six two five zero plus में क्या आ जाएगा एक्स बाई ट्वेंटी, इसको इधर कर दो, एक्स माइनस में x by twenty is equal to one thirty six two five zero. और, और कैसे करेंगे, कैसे करेंगे, एक्स को सॉल्व करेंगे तो उन्नीस एक्स आ जाएगा, divided by twenty is equal to one thirty six two five zero. X की वैल्यू डायरेक्ट मैं कैलकुलेटर पर निकालने जा रहा हूं, one thirty six two five zero into में ट्वेंटी डिवाइडेड बाय नाइनटीन, तो ये आ गया सर हमारा x is equal to तेरह पिछहत्तर हजार। ठीक है, तो ये हो गया हमारा एक्स लेट करके। पहले जिसको वो वाला समझ में नहीं आया कि 95 कैसे हुआ, वो इक्वेशन बना ले भाई साहब कि ये दे रखा है, यहां पे मैंने एक एक्स लिखा ही था, मैं अलग मार्कर से लिख देता हूं, यहां पे एक्स लिखा ही था, दिस प्लस दिस क्या हो जाएगा, दोनों को जोड़ देंगे तो ग्रॉस working capital. लेकिन ग्रॉस working capital आपको टोटल अजम्पशन लिया एक्स, एक्स का पांच परसेंट कर दोगे, जैसे कि मैंने यहां टोटल अजम्पशन लिया working capital एक्स था, तो अगर आपको एक्स पता था, कहां गया भाई, तो ये क्या हो जाएगा एक्स बाय ट्वेंटी, इनको जोड़ के दोनों इक्वेशन को एकदम सामने सामने रख दोगे और ये हो जाएगा। ये सेम सेम हमने इस टाइप का करा हुआ था किसके अंदर सर, कॉस्टिंग के अंदर, taking of time service costing के अंदर भी इस तरीके का इक्वेशन बनाया था जहां पे टेकिंग ऑफ कमीशन का पार्ट आ जाता था। क्लियर है?